वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं जे को, जो कि कॉल मिला रहा होता है। तो हम देखते हैं वो कॉल मिलाता है क्राति को। क्राति अपने रूम में आता है तो देखता है वो कॉल और उठाता है, कहता है हाँ बोलो जे क्या बात है। जे उससे कहता है कि तुम कहाँ हो अभी क्राति। क्राति कहता है मैं लियोन के घर पे हूँ। तो यहाँ पे उससे कहने लगता है जे तुम्हें पता है क्या आज हमारे क्लब में कौन आया हुआ है। तो यहाँ पे काफ़ी हैरान होते हुए उससे कहने लगता है कहीं लियोन तो नहीं आया है जे। जे उसे कहता है नहीं लियोन नहीं आया है। वो कहता है जोंगकुक आया है कोरियन प्रोड्यूसर। तो तो यहाँ पे ना ये सुन के एकदम हैरान हो जाता है क्राति और कहता है क्या वो क्यों आए हैं। तो यहाँ पे जे उसे बताता है एक्चुअली उन्होंने मुझे बताया कि उसने तुम्हारा परफॉर्मेंस देखा था ग्रीन वाला, वो भी यूट्यूब चैनल पे तुम्हारे। तो कहने लगता है कि वो तुमसे मिलना चाहते हैं, तुम ऐसा करो अभी के अभी यहाँ पे आ जाओ। तो ये सुन के वहाँ पे कहने लग जाता है उससे क्राति कि मैं नहीं आ सकता। तो यहाँ पे उससे जे कहता है क्राति तुम्हें ऐसा मौका दोबारा नहीं मिलेगा लाइफ में। अब यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कहने लग जाता है उससे जे अगर आज के दिन तुमने आके परफॉर्मेंस नहीं दिया तो तुम्हें दोबारा कभी मौका नहीं मिलेगा उनके सामने परफॉर्मेंस देने का, और ये तुम्हारे लाइफ का बहुत अच्छा मौका है, ऐसे यहाँ पे बोल देता है वो। हम देखते हैं अब काफ़ी टेंस हो जाता है यहाँ पे। सो दोस्तों आगे हमें दिखाया जाता है पेंटागन क्लब में, जहाँ पर हम देखते हैं यी को, जो कि बहुत ही ज़्यादा ड्रिंक करे हुए होता है। वहाँ पर पहुँच जाता है लियोन और उसे इस तरीके से देखकर उससे कहने लगता है ये तुम इस समय यहाँ पर क्या कर रहे हो। तो यहाँ पे ये कहने लगता है लियोन से कि मैं यहाँ पर तुमसे मिलने नहीं आया हूँ लियोन, मैं तो बस यहाँ पे ड्रिंक करने आया हूँ। तो यहाँ पे उससे कहने लगता है लियोन क्या मैं तुम्हारे साथ बैठ सकता हूँ। तो यहाँ पे उससे ये कहता है हाँ तुम जो चाहो वो कर सकते हो लियोन, आखिरकार ये क्लब तुम्हारा ही है, मैं तो एक छोटा सा बिजनेस पार्टनर हूँ तुम्हारा बस। तो यहाँ पर हम देखते हैं लियोन उसके पास बैठ जाता है और उससे कहने लगता है क्या प्रॉब्लम हुई है तुम्हें इस बार, क्या कोई पर्सनल इशू है। तो यहाँ पर उससे कहने लग जाता है ये कि मैं तुम्हें कुछ नहीं बताने वाला, क्योंकि मैं डियाओ की तरह नहीं हूँ जो कि क्राति को हर एक बात बताए। वो हर एक बात बताता है क्राति को, लेकिन कभी भी मुझे कुछ नहीं बताता। उसने बहुत सारे सीक्रेट्स रखे हैं मुझसे। और साथ में ये कहने लगता है लियोन से कि तुम ऐसा करो जाके क्राति से पूछो, उसे पता होगा सब कुछ। वहीं हमें दिखाया जाता है क्राति को, जो कि तैयार होके I think Germany pub के लिए निकल रहा होता है, लेकिन जैसे ही वो बाहर आता है अपने रूम से तो उसे तो यहाँ पे उसे दिखाई देता है कि लियोन अपने साथ लेकर आ रहा है यी को, जो कि काफ़ी ज़्यादा ड्रंक है। हम यहाँ पर देखते हैं सोचने लग जाता है क्राति अरे बाप रे बाप ये इतनी जल्दी कैसे आ गया, और वहाँ पे नीचे बैठ के छिपते हुए उन्हें देखना शुरू कर देता है। तो यहाँ पे ना हम देखते हैं लियोन को, जो कि काफ़ी संभल के बिठाता है चेयर पे ये को और उससे कहता है तुमने बहुत ड्रिंक किया है, तुम यहाँ पे चुपचाप बैठ जाओ। ये उससे कहता रहता है तुम मुझ पे इतना गुस्सा क्यों कर रहे हो, मैंने नहीं किया है ज़्यादा ड्रिंक। तो।
हम देखते हैं क्राति यी को देख के कहने लगता है ओ माय गॉड ये तो यी है और इसने इतनी ज़्यादा ड्रिंक क्यों की है। और फिर वो यहाँ पे कंफ्यूज हो जाता है कि वो जाए या ना जाए। अगर जाता है तो आई थिंक उसे देख लेगा लियोन, प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी उसके लिए। सो हम देखते हैं अपने रूम में पहुंच जाता है क्राति और काफ़ी ज़्यादा टेंस होता है, सोच रहा होता है कि मुझे क्या करना चाहिए। तो हमें दूसरी तरफ दिखाया जाता है यी को जो कि बता रहा होता है लियोन को कि मुझसे डियाओ ने कहा है कि उसे कुछ नहीं चाहिए मुझसे, सिर्फ वो मेरा समय चाहता है। तो यहाँ पे उससे ईज़िली कहने लग जाता है लियोन, तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, तुम उसके लिए समय निकालो ना। तो यहाँ पर तो यहाँ पर उससे कहता है ये उसके समय का मतलब ये है कि मैं वापस जाकर उसके साथ रहने लगूँ घर पर। तो यहाँ पे वो कहने लगता है मैं कैसे रह सकता हूँ, मेरी वजह से ही तो उसके साथ ये सब कुछ हुआ है, मैं बहुत बुरा हूँ। और यहाँ पर आगे कहने लग जाता है ये कि मेरी वजह से ही डियाओ ने अपनी मेमोरीज़ को खोया है। हम देखते हैं उससे यहाँ पे कहने लग जाता है लियोन, तुमने कभी सोचा है इस बारे में कि तुम जाकर सारी सच्चाई बता दो डियाओ को जो भी हुआ था उस समय। तो यहाँ पे उसे मना करने लगता है ये कि नहीं, मैं कैसे बता सकता हूँ उसे इन सब चीज़ों के बारे में, अगर मैंने उसे सच्चाई बताई तो उसे बहुत बुरा लगेगा और वो बहुत ज़्यादा दुखी हो जाएगा। और आगे कहने लगता है अगर उसे सच्चाई पता चल जाएगी तो शायद डियाओ मुझसे नफ़रत करने लगेगा, मैं ऐसा नहीं चाहता। तो यहाँ पे उससे कहने लगता है लियोन, मुझे ये समझ में नहीं आता कि तुम दोनों ने एक साथ रहना कैसे शुरू किया था, यानी कि तुम दोनों टुगेदर कैसे हुए थे। लेकिन अब इतना ज़रूर समझ में आ रहा है, अगर तुम्हें चीज़ों को ठीक करना है तो आई थिंक तुम्हें जाकर उसे सच्चाई बतानी चाहिए। तो यहाँ पे ना लियोन की बात सुनने के बाद ये उससे कहने लगता है तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे कि तुम्हारे और क्राति के बीच कभी कोई सीक्रेट रहा ही ना हो, तुम्हारे भी तो बहुत सारे सीक्रेट्स हैं, क्राति से छुपाए हुए हैं तुमने लियोन। तो यहाँ पे ना एकदम से टेंस हो जाता है लियोन और ऊपर की तरफ देखने लग जाता है कि कहीं ये सारी बातें क्राति ना सुन ले, क्योंकि उसके लिए फिर प्रॉब्लम क्रिएट्स हो जाएगी। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जो लियोन होता है ना वो कॉल मिलाता है सेक्रेटरी फोए को और उससे कहता है कि तुम मेरे घर पर आओ और ये को यहाँ से लेकर जाओ। आगे हमें दिखाया जाता है क्राति को उसके रूम में जहाँ पर वो टेंस होता है और सोच रहा होता है कि अब मैं क्या करूँ। हम देखते हैं यहाँ पे वो अपने कपड़ों को देखता है और उसे एक आइडिया आता है। उसी के साथ हमें नीचे दिखाया जाता है लियोन को जो कि पानी लाता है और रख देता है टेबल पे और कहने लगता है ये से कि तुम पानी पी लो, लेकिन ये वहाँ पे हेड डाउन कर लेता है टेबल पे और कहता है यहीं पे रख दो। हम देखते हैं क्राति को जो कि अपने बिल्कुल कपड़ों को चेंज करके आ गया है, बिल्कुल डिसेंट और इनोसेंट पर्सन बन के। वो नीचे आता है और यहाँ पे वो देखता है यी को तो उसे हेलो बोलने लगता है। तो यहाँ पे ये भी उसे नशे की हालत में हेलो बोल देता है। हम देखते हैं यहाँ पे जो क्राति है ना कहने लग जाता है लियोन से कि क्या ये ड्रिंक है। तो यहाँ पे उससे कहने लगता है लियोन, हाँ इसने थोड़ी सी पी ली है, पर तुम चिंता मत करो। लियोन उससे कहता है कि मैंने सेक्रेटरी फॉय से कह दिया है, वो थोड़ी देर में आएगा और इसे लेकर चला जाएगा। तो यहाँ पे ना हम देखते हैं कि उससे कहने लग जाता है लियोन, तुम्हें अब शायद बेड पे सोने के लिए जाना चाहिए क्राति।
तो यहाँ पर हम देखते हैं जो क्रांति होता है ना, वो स्माइल करते हुए कहने लग जाता है लियोन से कि तुम ऐसा क्यों नहीं करते लियोन, खुद जाकर इसे घर छोड़ के आ जाओ ये को। तो यहाँ पे उससे कहने लग जाता है लियोन, नहीं, क्योंकि मैंने तुमसे प्रॉमिस किया था कि मैं घर जल्दी आने की कोशिश करूँगा। हम देखते हैं यहाँ पे ना कहने लग जाता है लियोन उससे, तुम बताओ तुम अभी तक जगे हुए हो, तुम इसलिए नहीं सोए क्योंकि मैंने तुमसे कहा था कि जल्दी बेड पर मत जाना, मेरा इंतज़ार करना। तो यहाँ पे ना एकदम से बहाना बनाने लग जाता है फिर क्रांति, नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, एक्चुअली क्या है ना मैं बहुत टायर्ड हो गया हूँ, थका हुआ हूँ, तो बस मैं जाता हूँ लेटने के लिए। तो यहाँ पे ना हम ये देखते हैं कि पूछने लग जाता है उससे लियोन, अच्छा तो तुम मुझे ये बताओ यहाँ पर क्या कर रहे हो इस समय। तो एकदम से क्रांति कहता है, ओ एक्चुअली क्या है ना वो मेरे रूम में पानी नहीं था तो मैं पानी लेने के लिए आया हूँ। वो वो ना जाने लगता है फ्रिज की तरफ। तो यहाँ पर ना उसे लियोन कहने लगता है तुम ये पानी ले लो, वैसे भी ये नहीं पीने वाला है। तो यहाँ पे वो पानी की बोतल ले लेता है और उसे थैंक्स बोल के कहने लगता है क्रांति मैं जाता हूँ और सो जाता हूँ। हम देखते हैं यहाँ पे ना क्रांति जाने ही वाला होता है तो पीछे से एकदम उसे रोक देता है लियोन और कहता है सुनो क्रांति, तुम अगर सोने के लिए जा रहे हो तो तुमने अपने बालों को इतना सेट क्यों किया हुआ है। अब यहाँ पे थोड़ा टेंस हो जाता है कि क्या बोलूँ, अब कैसे बताए, वो तो आखिरकार अपना परफॉर्मेंस देने के लिए जाने वाला था क्लब। तो यहाँ पे ना काफ़ी टेंस में हो जाता है। हम देखते हैं पीछे लियोन ना एक तरीके से उसे स्माइल कर रहा होता है पीछे से, जैसे कि जानबूझ के पूछा हो उसने ये सब कुछ। तो यहाँ पे फिर एक्सक्यूज़ बनाने लगता है लियोन से क्रांति, नहीं नहीं मेरे बाल तो ऐसे ही है, नेचुरली है, मैंने कहाँ बालों को सेट किया है। तो यहाँ पर ना वो आगे कहने लग जाता है क्रांति कि ऐसा करता हूँ मुझे ना काफ़ी नींद आ रही है, मैं जाके सो जाता हूँ। और वहाँ से ना जाने लगता है। जैसे वो सीढ़ियों पे चढ़ता है ना तो जो ये है ना वो नशे की हालत में भी कहता है क्रांति एक काम करना, इन सब चीज़ों के बारे में डियाओ को कुछ मत बताना। तो यहाँ पे फिर कह देता है उससे क्रांति ओके मैं कुछ नहीं बताऊँगा। और फिर सोच रहा होता है अभी मैंने क्या कह दिया ये, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे डियाओ और क्रांति तो एक दूसरे से कोई भी सीक्रेट्स नहीं रखते हैं। हम देखते हैं यहाँ पे जो लियोन होता है ना वो जो टेबल पे वाटर बॉटल रखी होती है उसे उठा के देखने लगता है और स्माइल करने लगता है, क्योंकि एक्चुअली यहाँ पे जो क्रांति पानी का बहाना करके आया था वो पानी तो लेके गया ही नहीं अपने रूम में।